यदि आपने बहुत लंबे समय से, पिछले 18 महीनों से आपने यदि आर्थिक और पारिवारिक परेशानियों को सहा है तो ये समझिए अभी समय आ गया है उसके परिवर्तन का, क्योंकि केतु देवता ठीक आपके द्वितीय भाव को छोड़ करके, जो कि आपके धन भाव को छोड़ करके, ये आपके अपने लग्न, अपने राशि पर ये प्रवेश करने जा रहे हैं। जानने का प्रयास करते हैं कि क्या इन्होंने अब तक आपको दिया, क्या आपको प्रदान करेंगे और कौन से वो उपाय हैं जिनसे इस केतु के सकारात्मक परिणाम को हम अपने जीवन पर लागू करा पाएँ। ध्यान दीजिएगा, पिछले 18 महीने से यही केतु देवता आपके ठीक दूसरे भाव पर विद्यमान थे, जो कि धन का होता है। बहुतों ने अपने जीवन पर देखा कि आर्थिक परेशानी इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि हम चाह करके भी उस परेशानी से मुक्ति प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। या फिर ऐसा मान लीजिए, जितना मुझे धन की प्राप्ति होनी चाहिए उसमें कोई कमी, जितना मेरा योग्य, जितनी मेरी योग्यता है, जितना मेरा परिश्रम है, उसके अनुरूप मुझे धन प्राप्त नहीं हो पाना, कहीं ना कहीं इस केतु के प्रभाव को आपने अपने जीवन पर देखा। दूसरे तरफ से ये समझिए, यही वो भाव है जो हमारे कौटुंबिक जीवन का होता है, अपने पारिवारिक जीवन का होता है। बहुत लोग इस समय पर ऐसे भी हैं जिनके जीवन में एक पारिवारिक परेशानियां बनी हुई हैं। माना कि हमारे, हम तो सुखी हैं, लेकिन यदि परिवार के कोई सदस्य यदि दुखी हैं तो भाई वो हमारे लिए भी एक पीड़ा का अवसर होता है, एक दुख का अवसर होता है। बहुतों ने इस समय पर अपने कुटुंब में, चाहे वो पति पत्नी का रिलेशन हो या फिर किसी अन्य सदस्यों के साथ भी वैचारिक वैमनस्य को बढ़ते हुए देखा और पाया है। तीसरी ओर यही वो स्थान हो गया जहां से जो अष्टम भाव से सप्तम भाव होने के कारण यहाँ पर से भी कई लोगों के पैसे इस समय पर कहीं फंस गए हैं या इंगेज हो गए हैं। जहां से पैसे मिलने चाहिए थे वहां पर नियत समय से पैसे प्राप्त नहीं हो पाए, चाहे वो अपने काम धंधे का पैसा हो या फिर हमारे प्रोफेशन, हमारे करियर से जुड़ा हुआ कोई भी क्षेत्र हो। तो यदि ये सब कुछ आपने देखा और सहा है तो ये समझिए कि अब परिवर्तन का दौर करीब आ चुका है। ठीक 30 अक्टूबर सन 2023 को शाम के पाँच बजकर तिरालीस मिनट को यही केतु देवता आपके धन भाव को छोड़ कर के लिए लगभग लगभग अगले 18 साल के लिए छोड़ जाएंगे और ये प्रवेश कर जाएंगे आपके अपने स्वयं राशि पर, आपके अपने लग्न पर, कन्या पर। इनका प्रभाव ये होगा कि माना जाता है कि लग्न पर केतु का आना कोई बहुत अच्छा तो नहीं होता, परंतु कुछ दृष्टिकोण से इसे अच्छा भी माना जाएगा। तो हम बात करते हैं कहाँ आपको सतर्कता रखनी है और दूसरे तरफ बात करेंगे क्या आपको प्राप्ति होने वाली है। केतु देवता जब लग्न पर आएंगे, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपको बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। ध्यान दीजिएगा, यदि आपके बर्थ चार्ट में भी केतु की स्थिति खराब है तब आपको ज़्यादा मतलब वो रखने की आवश्यकता है, क्या बोलना चाहिए उसे, मुझे वर्ड सही समझ में नहीं आ रहा है, आपको ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। क्यों? क्योंकि केतु आपके लग्न पर होंगे। स्वास्थ्य पर यदि पहले से कोई प्रॉब्लम चल रहे हैं उस पर आपको नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। दूसरी ओर यही हमारा लग्न है, केतु जब लग्न पर आते हैं तो सब कुछ छोड़ देने की प्रवृत्ति आ जाती है, क्योंकि केतु स्वयं एक आध्यात्मिक ग्रह माने गए हैं, एक सन्यासी ग्रह माने गए हैं, एक योगी माने जाते हैं केतु को। तो इसलिए हमें वो निर्वृत्ति मार्ग पर हम अग्रसर हो सकते हैं। ध्यान रखिएगा, राहु देवता प्रवृत्ति मार्ग पर हमें अग्रसित करते हैं, लेकिन केतु देव हमें निर्वृत्त बनाते हैं। एक ऐसा मन में एक धारणा आ सकता है कि छोड़ो भाई ये सब चीज़ को, ये सब परेशानियों को, अब हम तो सिर्फ प्रभु के शरण में हैं, प्रभु की कृपा है, जो भगवान को करना है, क्योंकि वही है वही जो राम रचि राखा, को करी तरक बढ़ावहि शाखा। तो आप ऐसा एक ऐसे सिद्धांत को लेकर के आगे बढ़ेंगे इस पूरे के पूरे अगले डेढ़ साल तक। केतु देवता का यह ट्रांजिट 18 मई सन 2025 तक रहने वाला है, इस बात को मत भूलिएगा। लेकिन दूसरे ओर इसके जो प्रभाव सकारात्मक आपके जीवन पर देखेंगे, इसे समझ लीजिए कि केतु देवता जब लग्न पर होंगे तो हमने कहा कि निर्वृत्ति मार्ग पर आप अग्रसित होंगे, मतलब आप स्वयं आध्यात्मिक हो जाएंगे। माना जाता है जो व्यक्ति आध्यात्मिकता की ओर अग्रसित होता है या जो आध्यात्म को का अनुसरण करता है, उसके जीवन में केतु कभी उसको दोष या दुष्प्रभाव नहीं देता। तो इस समय पर आप ज़्यादा से ज़्यादा भगवान से जुड़ेंगे, ये भी आप समझिए, क्योंकि केतु देवता आपके लग्न पर ही समाहित है। केतु जब लग्न पर होते हैं तो ज़्यादा अपने आप, मतलब ये बोल सकते हैं कि अपने आप पर ज़्यादा हम खर्च नहीं करते। एक सन्यासी कैसा होता है, जो भी मिल जाए वो खा लिए, जो मिल जाए वो रह लिए। एक ऐसी प्रवृत्ति भी हमारे अंदर हो सकते हो सकती है कि चलो भाई जो है वो रहने दो, हम जैसे हैं वैसे अच्छे हैं, क्योंकि एक सादगीपूर्ण जीवन आप इस समय पर व्यतीत कर सकते हैं। यकीन मानिए ये केतु देवता आपके जीवन को सादगी से परिपूर्ण कर देगा। और जब आप ये सोचिए कि यदि सादा जीवन और उच्च विचार हमारे हो जाएं तो कैसे हमारा जीवन श्रेष्ठता की ओर अग्रसित नहीं होगा, आपको स्वयं विचार करना है। दूसरी ओर यहाँ पर जब केतु देवता हो आएंगे तो एक प्रकार से एक वो बोलते हैं ना कि मतलब एक और किसी और का हमें साथ मिल जाना, एक ईश्वरीय साथ हो सकता है या किसी का और किसी अन्य का सहयोग आपको मिल सकता है जो आपके कार्य को इस समय पर बनाएंगे पूरे 18 महीने तक। तो देखिए, सोचिए, खोजिए उन्हें कि जिसके द्वारा आपके कार्य बनने वाले हैं। कोई एक न एक व्यक्ति या कोई भी स्त्री हो, महिला हो, पुरुष हो, या कोई साधु हो, महात्मा हो, ब्राह्मण हो, कोई ना कोई के द्वारा आपका कार्य बनने वाला है इस पूरे के पूरे डेढ़ साल में। इस चीज़ को आप मानिएगा। दूसरी ओर ठीक इनकी दृष्टि आपके सप्तम भाव पर पड़ती है। केतु की दृष्टि जब सप्तम भाव पर पड़ रही है तो यहाँ पर ऑलरेडी पहले से राहु देव विद्यमान है।
आपने देखा होगा हमारा पूर्व वीडियो जिसमें हमने बताया था कि राहु का गोचर परिवर्तन आपके लिए क्या प्रभाव देगा। यदि आपने नहीं देखा है तो उसे जाकर के जरूर देखिएगा, आपको वहाँ सारा का सारा आपको क्लियर हो जाएगा कि राहु के द्वारा आपको क्या प्रदत्त होने वाला है। यहाँ पर केतु देवता और राहु के प्रभाव से सप्तम भाव, चूंकि राहु देवता आपकी भूख है, हमने कहा प्रवृत्ति है, तो राहु देवता जब आपकी भूख, आपकी प्रवृत्ति, आपकी तड़प व्यापार को प्रदर्शित करेगा तो अपने व्यापार के लिए आप ज़्यादा कार्य करेंगे। दसम भाव से दसम भाव होने के कारण इसी समय पर, इसी अट्ठारह महीने पर आप चाहे जॉब करते हैं या किसी प्रोफेशनल किसी कार्य में है, उन कार्यों में भी एक परिपूर्णता आपको नजर आएगी, क्योंकि राहु देव आपको चैन से बैठने नहीं देंगे। एक, एक आग लगाएंगे अपने आपके अंदर कि चलो भाई जा करके ये कार्य करना है, हमें व्यवसाय में अपने करियर में आगे बढ़ना है, अपनी नौकरी में मुझे कुछ अचीवमेंट प्राप्त करना है, मेरी सैलरी कम है या मुझे योग्यता मेरी कम है, उन सब के प्रति आपके अंदर वो आग लगाने का कार्य करेंगे राहु, क्योंकि राहु हमें प्रवृत्त कराते हैं। आप इस समय पर टोटल अट्ठारह महीने तक आप अपने कैरियर के लिए आप प्रवृत्त रहेंगे। और दूसरी ओर आपके लग्न पर केतुदेव विराजमान है, एक संन्यास, एक सादगी की स-, की भावना आपके अंदर समाहित होगी। माना जाता है केतु जब लग्न में होते हैं तो इसे स्पिरिचुअल दुनिया की ओर व्यक्ति जब जाता है तो उसे बहुत सी कृपा प्राप्त होती है। तो कृपा प्राप्ति होती होने का मतलब यह समझिए कि हमने अपना कर्म तो किया, लेकिन यदि कृपा मिल जाए उस दीन बंधु दीनानाथ की, तो अपने आप हमारे जीवन सफलता की ओर अग्रसित हो सकते हैं। और शायद इसी कारण से केतु देवता पूरे 18 महीने के लिए आपके अपने राशि, अपने लग्न पर समाहित है। इसका आप पूरे अच्छे ढंग से यूज कीजिए। और इसी समय पर कोई साधु संत महात्मा दिखते हैं, कोई सन्यासी दिखते हैं, तो ये मानिए कि वो साक्षात केतु देवता हैं। उनके शरण पर चले जाइए, उनका आशीर्वाद लीजिए। आप ये समझेंगे कि उनका आशीर्वाद आपने लिया और केतु को आपने मजबूत बना लिया, केतु के नेगेटिव प्रभाव को आपने रोक लिया और सकारात्मक प्रभाव को अपने जीवन पर आपने आत्मसात कर लिया। इस बात को मत भूलिएगा। दूसरी ओर इसी के केतु का सीधा सीधा संबंध होता है भगवान श्री गणनायक से। विघ्न हरण, विघ्न हरण मंगलकरण कहा गया है भगवान श्री गणेश जी को, और इनके श्री गणेश जी के कारक माने गए हैं केतु को। तो यदि इस समय पर हम श्री गणेश की आराधना करते हैं, उनकी पूजन करते हैं, हरे हरे दुर्वा, जो हरा दुर्वा होता है, जो घास होता है, इसे तोड़ करके यदि भगवान श्री गणेश पर अर्पण करते हैं ओम गंग गणपतये नमः मंत्र के साथ, और विशेष तौर पर आप इसे कर सकते हैं बुधवार को, क्योंकि केतु देवता जिस राशि पर गए हैं वो कन्या राशि है और कन्या राशि के स्वामी होते हैं बुध। तो बुधवार को यदि आप ये उपाय करते हैं तो सर्वदा की भांति इस समय पर भी आपके जीवन पर ये बहुत कुछ ला करके प्रदर्शित करेंगे। दूसरी ओर यही केतु की जो दृष्टि पड़ी है, एक दो तीन चार पाँच, पंचम दृष्टि आपके लग्न, आपके पंचम भाव पर पड़ रही है। इस समय पर संतान से जुड़ा हुआ कोई बेहतरीन डिसीजन आप ले सकते हैं। हाँ, ध्यान भी रखना होगा भाई, संतान इस समय पर एग्रेसिव ना हो, ज़्यादा उनके अंदर वो युद्ध की प्रवृत्ति आ सकती है संतान के अंदर। तो इस समय पर कोशिश करना है कि उनसे, उनके अनुकूल होकर के कोई कार्य किया जाए या उनके सम, आप अपना समर्थन दीजिए उन्हें और उनके अनुसार यदि आपको लगता है कि उन्हें ये कार्य करना चाहिए तो आप अपना समर्थन दीजिए। संतान भी इस समय पर सफलता की सीढ़ियों पर अग्रसित होंगे, इस बात को भी आप मत भूलिएगा। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा, जाना, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री गणेश।